असलाम अलेकुम अक्सर माई ये सवाल करती हैं कि हम अपनी बच्चियों की किस उमर में शादी करें हमल ठहरने की सही उमर क्या है तो एक बच्ची जब पैदा होती है तो उसके अंदर तकरीबन 400 eggs reserve में होते हैं जो उसकी reproductive life में release होते हैं तो जैसे ही बच्ची को पहली दफ़ा मेंसिस आते हैं जिसको मिनारकी कहा जाता है तो उसके बाद महाना 1-2 egg release होना शुरू हो जाते हैं जो के तकरीबन 13-14 साल की उमर से लेकर 45-48 साल की उमर तक ये reserve आपका खतम हो जाता है तो इस दोरान जो ये तमाम reproductive age है मेंसिस के शुरू होने से लेकर मेंसिस के बंद होने के बीच में किसी भी औरत को pregnancy ठहर सकती है हमल उसको हो सकता है अब इसमें सवाल ये है कि वो सही और perfect age क्या है जिस उमर में pregnancy हो जानी चाहिए आज कल जैसा के socio economic conditions ऐसी है के बच्चियां जो है वो mostly jobs कर रही है और jobs की वज़ा से उनकी शादी डिले होती है और फिर naturally pregnancy भी डिले होती है तो ये सवाल बड़ा commonly पूछा जाता है तो 20 साल की उमर से लेके 30 साल की उमर के बीच में ये time period ऐसा है जिसमें uterus healthy होती है बच्चियां energetic होती है और act की quality बहुत अच्छी होती है तो इस दौरान जो हमल टहरते हैं उनमें पेचीदियां कम होती है abnormal बच्चे पैदा नहीं होते और patient जो है जो खातून है जो बच्ची है वो pregnancy को अच्छे तरीके से carry कर सकती है और deliver कर सकती है तो हमल टहरने की जो बेतरीन उमर है वो 20 साल से लेकर 30 साल तक है Thank you so much